Hello students, welcome to my channel. इस वीडियो में हम एक्सरसाइज ex-8.3 का क्वेश्चन नंबर 5 देखेंगे। ये क्वेश्चन सेम क्वेश्चन नंबर 3 और क्वेश्चन नंबर 4 की तरह ही है। अगर आपने वो मेरी वीडियोस देखी होंगी तो आपको ये समझ में आ जाएगा। If sec 4a equal to cosec A minus 20 degree where 4a is an acute angle, find the value of a. तो सबसे पहले जो हमें क्वेश्चन में गिवन है हम उसको लिख लेते हैं। यहाँ पर बताया हमें कि हमारा sec 4a equal to cosec A minus 20 degree के इक्वल है, तो ये हम लिख लेते हैं। कंडीशन दी गई है कि 4a जो है वो एक एक्यूट एंगल है, तो हमें a की वैल्यू फाइंड करनी है। तो हम यहाँ पर किसी भी एक को टर्म को चेंज कर लेते हैं, यहाँ पर sec को चेंज कर लेते हैं, तो ये हो जाता है cosec 90 degree minus theta, theta हमारा यहाँ पर 4a है, equal to cosec A minus 20 degree. अब देखिए कॉसेक से कॉसेक कट गया, ठीक है, कैंसिल हो जाता है, तो यहाँ बच जाता है 90 degree minus 4a equal to A minus 20 degree. अब हम अपना 20 डिग्री जो है वो इधर ले आते हैं, तो ये हो जाता है 90 plus 20 degree equal to A plus 4a। यहाँ पर हो जाएगा हमारा 5a और इस तरफ हो जाता है हमारा 110। तो 110 डिग्री के नीचे हम 5 को ले आते हैं, तो हमें ए की वैल्यू फाइंड पता चल जाएगी, तो ये हो जाती है 22 डिग्री। हमारी ए की वैल्यू निकल के आ गई है 22 डिग्री। अगर आप आंसर को जस्टिफाई करना चाहते हैं, यहाँ पे बोला है कि 4a जो है वो एक्यूट एंगल होना चाहिए, तो अगर इफ ए की वैल्यू 22 डिग्री है तो अगर हम उसको 4a कर देते हैं तो 22 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे, तो देखिए ये हमारा एक्यूट एंगल है। एक्यूट एंगल वो होता है जो 90 डिग्री से कम होता है, तो उस ये 90 डिग्री से कम है, 88 डिग्री है, तो ये हमारा एक्यूट एंगल है। तो यहाँ पर यह क्वेश्चन खत्म होता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और क्वेश्चन समझ में आ गया होगा।